आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला, ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें NFT के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन, जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले च्यार, हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share निफ्टी से better है या नहीं यानि कि पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए निफ्टी 50 shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन निफ्टी 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है शेर में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए 1st point share ने जीत लिया है 2nd point Nifty ने जीता 3rd point share ने जीता आधी match में किसने ज्यादा रंग बनाए ये important है लेकिन match complete होने पर क्या score board है ये सबसे ज्यादा important है overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया Thank you